Guys welcome to my channel Amshi style. आज मैं आप लोगों के साथ मेरा एवरीडे मेकअप रूटीन शेयर करूंगी।
तो सबसे पहले मैं एलोवेरा जेल अप्लाई करूँगी। एलोवेरा जेल फेस के लिए बहुत अच्छा होता है, ये फेस को बहुत ज़्यादा हाइड्रेट करता है। तो मैं इसको अच्छे तरीके से अप्लाई कर लूँगी। सो, मैंने एलोवेरा जेल अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी गुड वाइब्स का ये सनस्क्रीन है एस पी एफ फोर्टी। बहुत अच्छे सनस्क्रीन है, मैंने इसको Purplle डॉट कॉम से ऑर्डर किया था। इसको भी मैं अच्छे तरीके से अप्लाई कर लूँगी। Purplle डॉट कॉम से मैंने बहुत सारे स्किन केयर प्रोडक्ट ऑर्डर किए थे। बहुत अच्छे प्रोडक्ट होते हैं, रीज़नेबल प्राइस में हमें मिल जाते हैं। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी प्राइमर। प्राइमर अप्लाई करना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि हम मेकअप करते हैं और एवरी डे अगर मैं बीबी क्रीम या फिर कोई भी फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ तो प्राइमर लगाना बहुत ज़रूरी होता है। इससे हमारी जो फेस है उसके पोर्स क्लोज़ हो जाते हैं एंड जो भी उसके ऊपर से हम अप्लाई करते हैं वो हमें हार्म नहीं करते हैं। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी लैक्मे की सीसी क्रीम। ये बहुत अच्छी सीसी क्रीम है, ये अच्छे से फेस पे ब्लेंड हो जाती है, काफ़ी मेहनत नहीं करनी पड़ती है और जितने भी मेरे डार्क सर्कल्स हैं, मार्क्स हैं, ये सारी चीज़ों को हाइड कर देती है। अब आप देख सकते हो अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। ब्लेंड होने के बाद आप देख सकते हो कि बहुत अच्छे से, बहुत अच्छा लुक देता है क्योंकि हम फाउंडेशन लगाते हैं, एवरीडे हम फाउंडेशन नहीं लगा सकते बट हम सीसी क्रीम लगाते हैं तो इससे हमारे फेस में जो, जो भी मार्क्स होते हैं, छोटे-छोटे मार्क्स होते हैं और जो डार्क सर्कल्स होते हैं वो हाइड कर देते हैं। सो, ये बेसिक लुक है, इसलिए मैं इसमें फाउंडेशन अप्लाई नहीं कर रही हूँ। इसमें मैं कंसीलर अप्लाई करूँगी। ये एन वाई बे का कंसीलर है, ये भी बहुत अच्छा कंसीलर है, इस अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और जो भी मेरे डार्क सर्कल्स हैं उन सबको हाइड कर रहा है और ये मार्क्स को भी हाइड कर रहा है। बीबी क्रीम के ऊपर लगाने से यही होता है, डार्क सर्कल्स एंड एक्ने के मार्क्स को ये बहुत अच्छे से हाइड कर देता है। जो छोटे-छोटे पिगमेंटेशन हो जाते हैं, एक्ने मार्क्स हो जाते हैं, उन सारी चीज़ों को अच्छे से हाइड कर देता है, बहुत क्लियर लगने लगती है स्किन। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी एन वाई बे का कॉम्पैक्ट। बहुत अच्छा कॉम्पैक्ट है ये, अच्छे से ये भी मैं अपने आँखों के ऊपर लगा लूँगी ताकि ये जो भी हमारे मैंने बीबी क्रीम लगाया है उससे काफ़ी ज़्यादा ऑयली हो गया है मेरे आँख के नीचे, क्योंकि मेरे आँख के जो अंडर आई होती है वो बहुत ज़्यादा ऑयली है, तो कॉम्पैक्ट लगाने से वो काफ़ी अच्छा रहता है। नेक्स्ट मैं अपनी आईब्राउज़ फिल करूँगी। आईब्राउज़ फिल करने के लिए मैंने स्विस ब्यूटी का पैलेट लिया है, जिससे मैं अपनी आईब्राउज़ को फिल करूँगी। काफ़ी अच्छे से ये पाउडर फॉर्म में होता है, काफ़ी अच्छे से ये ब्लेंड हो जाता है। मैंने एक ब्रश लिया है, उसी से मैं इसको फिल कर रही हूँ। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा नेच मतलब नेचुरल लगता है, क्योंकि हमारी जो मेरी आईब्राउ है वो बहुत ज़्यादा थिन है, तो अगर हम इसको आईब्राउज़ को फिल करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा थिक और बहुत क्यूट और अच्छी लगती है। नेक्स्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ सेम पैलेट से आई शेडो। बहुत अच्छा आई शेडो है, ये भी काफ़ी पिगमेंटेड है एंड फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में तो बहुत अच्छा पैलेट है। ये भी मैंने Purplle डॉट कॉम से ऑर्डर किया था। दोनों आईज़ में अप्लाई कर लूँगी, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है।
आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है। नेक्स्ट मैं सेम पैलेट से थोड़ा ग्लिटरी शेड अप्लाई करूँगी। थोड़ा वार्म टोन पे बहुत अच्छा ग्लिटर है ये भी, इसमें ग्लिटर शेड भी है, इसमें मैट शेड भी है, इसमें ब्लश के लिए भी है, इसमें कॉन्टोर के लिए भी है, आई शेडो भी है, सब कुछ है एक पैलेट में। इसलिए मैंने इस पैलेट को लिया था। स्विस ब्यूटी के सारे प्रोडक्ट बहुत अच्छे होते हैं। सो नेक्स्ट मैं ब्लश लगाने जा रही हूँ सेम पैलेट से। एंड सेम पैलेट से बहुत पिगमेंटेड ब्लश है, आप देख सकते हो मेरे फेस पे। बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है एंड बहुत अच्छा भी लगता है। सो, मैं इसको नोज़ एरिया पे एंड चीक्स एरिया पे अप्लाई करूँगी क्योंकि नेचुरल लुक है तो जब हम नोज़ के साइड पे लगाते हैं ये काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लगता है। एंड मैं अपनी चिन में भी अप्लाई करूँगी। नेक्स्ट मैं अप्लाई करने जा रही हूँ मस्कारा। ये मैलियो का मस्कारा है। ज़्यादा ये भी रिजनेबल प्राइस में मिल गया था टू हंड्रेड रुपीज़ में एंड ये बहुत अच्छा मस्कारा है। अच्छे अच्छे से अप्लाई करूँगी ताकि मेरी लैशेस थिक दिखें। एंड आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैंने सिर्फ एक कोट लगाया है, दो कोट करूँगी तो बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम देता है। अब मैं हाइलाइटर सेम पैलेट से हाइलाइटर लगा रही हूँ। ये भी बहुत अच्छा हाइलाइटर है, बहुत नेचुरल लगता है। अब मैं अपनी थोड़ी सी अंडर आइज़ में जो साइड में कॉर्नर पे मैं थोड़ा सा हाइलाइटर लगाऊँगी। ये भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत नेचुरल लुक देता है। नेक्स्ट मैं मैट की लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। ये न्यूड शेड है, बहुत अच्छा शेड है एंड बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड होता है ये भी। एंड शाइनी फॉर्म में है लेकिन बाद में मैट हो जाता है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ी सी रेड कलर की लिपस्टिक लगाऊंगी।
सो, मुझे तो मेरा लुक बहुत अच्छा लग रहा है। सो, आप ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा लुक कैसा लग रहा है। ये नेचुरल लुक मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आई होप आपको भी अच्छा लगेगा।
Thank you for watching. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्यूट लुक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye guys, take care.